हेलो एवरीवन, स्वागत करती हूँ आप सभी का। आज हम बनाएंगे गेहूं के आटे से ये टेस्टी सा नमकीन जो आपको बहुत अच्छी लगेगी। ये एक snacks recipe है और आप इसे यात्रा पे भी ले जा सकते हैं। सफ़र के दौरान ये आपको बहुत पसंद आएगी। चाय के साथ आप ले सकते हैं, बहुत अच्छी लगेगी आपको। मेहमान आए तो झटपट ये बन जाती है और इसके अंदर मसाला है जिसके कारण ये बहुत ही चटपटा सा लगता है खाने में और इसे बनाना बहुत आसान है। तो चलिए हम इसे बनाते हैं। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट सेक्शन पे मुझे कमेंट कीजिए। तो यहाँ मैंने एक बाउल गेहूं का आटा ले लिया है। इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा अजवाइन। तो यहाँ मैंने एक टीस्पून के बराबर अजवाइन डाला है, थोड़ा सा कलौंजी डाली है मैंने, बिल्कुल थोड़ा सा, और थोड़ा नमक डाला है मैंने। अब मैं डालूँगी इसमें थोड़ा सा तेल, इससे इसका जो खस्तापन है वैसा बनेगा ये, बिल्कुल ऊपर से ये एकदम क्रिस्पी बनेगी। तो इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे थोड़ा थोड़ा पानी डालकर। और जैसे हम पूड़ी का आटा लगाते हैं ना, ना सख्त ना नरम, उस तरीके से हमें आटा लगाना। बिल्कुल पूड़ी का आटा हम थोड़ा सख्त लगाते हैं, वैसे आप आटा अच्छे से लगा लीजिए। देखिए मैंने आटा लगा लिया, इसे रखेंगे हम साइड। अब हम अपने मसाले की तैयारी करेंगे। तो यहाँ मैंने ना बॉयल आलू ले लिया है, इसे हम फोर्क की सहायता से ऐसे दबा दबा कर तोड़ेंगे ताकि आलू में एकदम गांठें ना रहे, एकदम ये अच्छे से मैश हो जाए। तो इस तरीके से फोर्क की सहायता से इसे हम करेंगे। फोर्क से ये बहुत अच्छे से इस तरीके से मैश्ड हो जाती है और बहुत जल्दी हो जाती है। तो यहाँ हमारा आलू अच्छे से मैश्ड हो गया। तो मैं डालूँगी यहाँ पे थोड़ा सा चाट मसाला, जिससे ये रेसिपी बहुत चटपटी बनेगी। थोड़ा हम डालेंगे लाल मिर्च का पाउडर। तो यहाँ मैंने डाल दिया एक टीस्पून के बराबर लाल मिर्च का पाउडर। थोड़ा हमने डाला यहाँ पे कसूरी मेथी, इससे इसका टेस्ट और फ्लेवर दोनों अच्छा आता है। तो यहाँ मैंने कसूरी मेथी को बारीक करके हाथों के बीच में रगड़ के डाल दिया। और थोड़ा सा नमक, आटे में भी नमक था तो हम यहाँ अंदाज अनुसार कम ही नमक डालेंगे। और हम डालेंगे दो टेबल स्पून के बराबर यहाँ पे कॉर्नफ्लोर। कॉर्नफ्लोर डालने से आलू का सारा मॉइस्चर ख़त्म हो जाएगा, तो आप ये ज़रूर डालें। और इसे हमें करना है अच्छे से मिक्स। ये snacks recipe आप ज़रूर बनाएं, आपको बहुत पसंद आएगी, आपके बच्चों को बहुत पसंद आएगी। बहुत झटपट बन जाती है, एकदम गर्मा गर्म बारिश के मौसम में आप चाय के साथ इसे इंजॉय कर सकते हैं। तो यहाँ मैंने चुटकी भर हल्दी डाल दी है इसमें, ज़्यादा नहीं, आप एकदम एक तिहाई डालें टीस्पून का। और मैंने डाला है थोड़ा सा धनिया पत्ता और करेंगे हम इसे अच्छे से मिक्स। सबको एक साथ मिक्स करेंगे इस तरीके से अच्छे से हल्के हाथ से मिला के। और देखिए हमारे आलू में एक भी गुठलियाँ नहीं है, अच्छे से मैश हमने कर लिया।
तो यहाँ जो हमने आटा लगा के रखा था इसकी हमें लोइयाँ बनानी है। तो आप इस तरीके से करें और बड़ी बड़ी अच्छे से लोइयाँ बना लें इस तरीके से। तो लोइयाँ आप इक्वल तोड़ लें गोल करके, और जैसे हम पराठों की लोइयाँ बनाते हैं ना उसी तरीके से। तो अभी हमें बेलना है। तो यहाँ मैंने ले लिया है चकला, हम इसे चकला कहते हैं, आप क्या कहते हैं आपके साइड में आप हमें कमेंट सेक्शन पे कमेंट करके बताएँ। तो देखिए हमने ना पतली ना मोटी एक अच्छी सी रोटी बना ली है। इसे फोल्ड करके हम रख लेंगे और ऐसे ही ना हमें और एक बनाना है, मतलब हमें सेम साइज की दो रोटियां इस तरीके से बेलनी है। तो इसे हम अच्छे से रख लेंगे किनारों पे और एक रोटी हम और बेलेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने दूसरी भी बेल ली है। अब हमें क्या करना है ना, इसके बीच में अपने मसाले को इस तरीके से फैलाना है। तो आलू का जो मसाला हमने बनाया था ना, चटपटा वाला मसाला, उसे हमें इस तरीके से फैलाना है। तो हम पूरी रोटी के ऊपर इसे अच्छे से इस तरीके से हाथ की सहायता से फैला लेंगे। ये देखिए, आप स्पैचुला की मदद से भी इसे फैला सकते हैं, आपको जिससे भी सुविधा हो हाथ से या स्पैचुला से आप फैला लें। आप इसे एकदम इवन फैलाएं पूरे एकदम किनारों तक। तो मैं इसे थोड़ा सा और लेके इस तरीके से फैला दूंगी। तो ये देखिए मैं इस तरीके से कर रही हूँ, इस तरीके से मैंने फैला दिया और एक रोटी को इसके ऊपर हम अच्छे से रख देंगे और इसके किनारों को ना आप ऐसे दबा दबा के किनारों को चिपका दे ताकि ये खुले ना। तो इस तरीके से कर लिया और बेलन की सहायता से ना हम एक बार और बेल लेंगे ताकि अंदर का मसाला पूरा अच्छे से सेट हो जाए। तो ये देखिए आप इस तरीके से कर लें और अभी हमें इसे ना काटना है, बिल्कुल चौकोर चौकोर शेप में काटना है। तो मैं इसे काट लूँगी इस तरीके से। आप छुरी से, पिज़्ज़ा कटर से, नाइफ से, किसी से भी आप काट लें। तो फिर मैं इसे कट कर लूँगी इस तरीके से, बॉक्स बना बना, बॉक्स जैसे जो शेप होता है ना हमें वैसे ही बनाना है। तो इस तरीके से आप अच्छे से काट लें। इसे काटना बहुत आसान है, फटाफट कट जाती है। अब हम एक बॉक्स उठाएंगे और मैं आपको दिखाती हूँ कैसा शेप हमने बनाया है। तो देखिए आप दो कोनों को इस तरीके से मोड़ना है आपको। अभी मैं यहाँ पकड़ी हूँ ना, अब दो कोनों को आपको इस तरीके से चिपकाना है, फिर उल्टा करके इन दो कोनों को चिपकाना है। तो ये आपका बहुत ही सुंदर सा एक डिज़ाइन बन जाएगा। ये देखिए, और इस तरीके से डिज़ाइन बनाएंगे ना तो फ्राई होना आसान होगा, एकदम अंदर तक पकेगा और क्रिस्पी बनेगा। तो ये मैं आपको एक और उठा के दिखा देती हूँ। ये देखिए पहले आप इस तरीके से दबा लें और फिर दो छोर को पकड़े इसके, ये जो बॉक्स शेप में है ना इसके दो छोर को आप पकड़े। तो मैं पहले आलू को ऐसे सेट कर लूँगी, फिर दो छोर को ऐसे दो उंगली की मदद से प्रेस करेंगे, फिर उल्टा करके दो उंगली की मदद से प्रेस करेंगे। तो ये डिज़ाइन हमारा बन गया है। और जो एजेस है ना इसके कटे हैं उसे भी आप फ्राई कर ले, वो भी आपको बहुत टेस्टी लगेंगी। तो ये देखिए मैंने बना लिया है सबको इस तरीके से। देखने में ये कितना अच्छा लग रहा है। अभी हम इसे फ्राई करेंगे। तो यहाँ तेल गर्म हो चुका है, तो हम तेल को एकदम गर्म करके इसमें डालेंगे। पहला एक मिनट आप इसे हाई फ्लेम पे रखें और फिर एक मिनट के बाद आप गैस का फ्लेम एकदम लो कर दें और लो फ्लेम पर इसे धीरे धीरे पकाएं, मतलब धीरे धीरे भूनें। तो इस तरीके से हम चला लेंगे, क्योंकि धीमी आंच पे इसे पकाएंगे ना तो ये अंदर तक क्रिस्पी बनेगा। तो आप इसे बहुत अच्छे से इस तरीके से भूनें, एकदम ये ऊपर से गोल्डन ब्राउन हो जाएगा, एकदम खस्ता बनेगा। तो मैं अभी सबको निकाल लूँगी प्लेट में। तो एक एक बैच हमारा रेडी हो गया ना, तो हम दूसरे बैच को भी इसी तरीके से फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए इसमें इतना आया, तो दूसरे को मैं दूसरे वाले झंझड़े से उठा के रख दूँगी। तो तेल अच्छे से निथार के हम इसे प्लेट में रख लेंगे और इसे ठंडा होने देंगे। आप गरम गरम भी खा सकते हैं, ये गरम गरम भी एकदम समोसे की तरह क्रिस्पी लगेगी आपको। तो यहाँ देखिए हमारा ये बन चुका है। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट सेक्शन पे मुझे कमेंट करें। Thank you for watching.